देखिए Question no. 3.11 यहाँ पे आ रहा है, NCERT Physics 12th 3.11। कल एक गलती हो गई थी, वो 3.9 लगाया था और 3.8 ही हमने लगा करके 3.8 को ही समझा दिया, ठीक है। अब जो देखेगा उसको अगर देखेंगे मास्टर मूर्ख है का लगा रहा, देखो 3.9 लिखे पड़ा 3.8, अब तुम लोगों ने ध्यान ही नहीं दिया। लिखा है कि स्टोरेज बैटरी है, उसका ईएमएफ है 8 वोल्ट। क्या गिवन है? एक स्टोरेज बैटरी है, उसका ईएमएफ कितना गिवन है? 8 वोल्ट की एक स्टोरेज बैटरी है, ठीक है। एंड इंटरनल रेजिस्टेंस उसका है 0.5 ओम। इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो कितना है? 0.5 ओम है, ठीक है। Is be, uh, is being charge by 120 volt DC supply, यानी जो सप्लाई वोल्टेज है, सप्लाई वोल्टेज इसको लिखे दे रहे हैं हम, सप्लाई वोल्टेज जो है 120 वोल्ट का सप्लाई वोल्टेज दिया जा रहा है। हैं भाई साहब 8 वोल्ट के और सप्लाई ले रहे हैं 120 वोल्ट, ठीक है। यानी वही है, दांत काम नहीं कर रहे हो पनेथी दे दी जाए, खा बेटा, मुंह इतना बड़ा है घुसड़े हैं, ले केला खा, ले औ खा, तो अंत में इसकी स्थिति क्या होगी तो बाद में बताया जाएगा। By using series resistor of 15.5 ohm, इसके साथ सीरीज में एक रजिस्टर लगाया गया है 15.5 ओम का। क्यों लगाया गया वो तो बाद की बात है। तो what is the terminal voltage of the battery during charging, charging के दौरान टर्मिनल वोल्टेज बैटरी का निकालना है। और दूसरी बात कहा गया कि what is the purpose of having the series resistor is the, uh, being charging circuit, उसमें एक रजिस्टर का क्या काम है, ठीक है। अब ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। मैं एक अपनी ये बैटरी जिसको चार्ज करना उसको बनाता हूँ। ये बैटरी है। अब, अब आप अब अभी वो आए नहीं सौर साहब को दे तो सेल है, <laughs> आपने बैटरी कह दिया। चलिए ये बैटरी है, हम बैटरी कहेंगे, हम कुछ भी कहें, और ये इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है, है ना। और इसको चार्ज किया जा रहा है। कैसे चार्ज करेंगे? चार्ज कर, करते वक्त बताया गया था कि जो चार्जिंग का पॉजिटिव टर्मिनल होगा इसके पॉजिटिव से जुड़ेगा, ठीक है। तो ये चार्जिंग वोल्टेज है। चलिए चार्जिंग वोल्टेज को हम फिलहाल, अ, कुछ मान लेते हैं, इसको, अ, ई वन मान लेते हैं, है ना। कितना है? 120 वोल्ट। यानी चार्जिंग वोल्टेज जो आपका है वो, उसको क्या इंडिकेट किए दे रहे हैं हम?
ई वन से इंडिकेट किए जा रहे हैं। और यहाँ रास्ते में कहीं भी एक रजिस्टर लगा दिया गया, सीरीज में कहीं भी लगा दीजिए, यहाँ लगा दो, यहाँ लगा दो, वहाँ लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये कह रहे हैं ये चार्ज किया गया है, है ना। देखिए इस बैटरी को आपने इन दो एंड्स के बीच में जोड़ा है ना, ए और बी के बीच में, तो इसी के बीच में आपको टर्मिनल वोल्टेज निकालना है, ठीक है। टर्मिनल वोल्टेज का फार्मूला ड्यूरिंग चार्जिंग क्या पढ़ा आपने, E plus I R, E plus I R. E बोले तो इसका जो ई एम एफ है ये और प्लस I R, ठीक है, उसको प्रूव भी कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट आपने पढ़ा है आपने। अब यानी कि आपको यहाँ पर आई की जरूरत पड़ेगी और आई आपको मालूम नहीं, ठीक है। तो पहले तो आई की बात कर लेते हैं। करंट फ्लो कराने के लिए दोनों ताकत लगाएंगे, यानी ये इसको चार्ज इससे हो रही है, लेकिन ये, ये भी अपना ताकत लगाएंगे ना, ठीक है। भाई जैसे टी-, टीचर ने किसी पढ़ाया और बाद में आप, भाई टीचर तो ये है जो पढ़ा रहा है आपको फिलहाल, तो बैटरी है और आप सेल हैं, और कभी कहीं मिल गए, कहीं एपी बाजू है, बोले हम उनको हमने पढ़ाया, बोले तुमने पढ़ाया, बोले हाँ, वो दो चार क्वेश्चन उनको नहीं आ रहे थे, हमने पढ़ाया था नहीं, ऐसा हमने देखा कई केसेस में। तो ये भाई साहब भी करंट फ्लो कराएंगे ना, ये किधर फ्लो कराएंगे, इधर फ्लो कराने की कोशिश करेंगे, और ये किधर फ्लो कराएंगे, इधर फ्लो कराने की कोशिश करेंगे। तो दोनों में ईएमएफ किसका ज़्यादा है, इसका ज़्यादा है, तो सिंपल सी बात है इसकी ताकत ज़्यादा है, तो करंट तो ऐसे ही फ्लो होने वाली है, है ना, करंट ऐसे ही फ्लो होने वाली है, तो करंट निकाल ली जाए। तो नेट ईएमएफ जो सर्किट में है वो कितना होगा, वो जाएगा 120 माइनस ई, यानी ई वन माइनस ई, यही तो है नेट। इसको हम मान लें क्या, ई डैश, तो ई वन बोले तो 120 और ई बोले तो 8, यानी ये ई डैश है। तो ई डैश की वैल्यू क्या आ गई, 112 वोल्ट। यानी ये नेट जो ईएमएफ सर्किट में करंट सप्लाई करने के लिए जिम्मेदार है वो भाई ये 120 वोल्ट से सप्लाई करेगा, ये अपोज करेंगे, बोले हम सप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ से कहाँ आ गए तुम, तब इनको बताना पड़ेगा अपने औकात में रहे, हम तो इधर से ही जाएंगे घुस करके, तो इधर से चली जाइए करंट। तो आई बराबर क्या हो जाएगा, net EMF upon total resistance. तो नेट ईएमएफ क्या हो गया 112, और टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया, कितना हो जाएगा 15.5 और प्लस पॉइंट फाइव सिक्सटीन। सोलह की टेबल तो आती नहीं होगी, सोलह सत्ते आती है टेबल आती, सोलह कम सोलह, सोलह तीन बत्तीस, सोलह तैंतालीस, सोलह चौको चौंसठ, सोलह पंचे अस्सी, सोलह छक्का छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, और सोलह अट्ठे सोलह नहीं हम, हाँ, तो यानी 7 एम्पियर की करंट यहाँ पर फ्लो हो रही है, ठीक है। तो करंट तो मालूम हो गई, अब टर्मिनल वोल्टेज कैसे निकाला जाए, जब हम निकालेंगे, इसे नोट कर लीजिए पहले आप, जब टर्मिनल वोल्टेज निकालेंगे, terminal voltage, terminal voltage V बराबर क्या होगा, ई, ई किसका, इन भाई साहब का ई, और प्लस आई आर। ई बोले तो 8 वोल्ट प्लस आई बोले तो कितना है 7, और आर कितना है 0.5, यानी कि 8 प्लस सात पन्ना पैंतीस, three point five, eleven point five volt का टर्मिनल वोल्टेज है, निकल आया। ठीक है, अब जरा समझिएगा, इसका टर्मिनल वोल्टेज कितना है 11.5, करंट कितनी जाएगी 7 एम्पियर की, इसका खुद का वोल्टेज कितना है, तो करंट बहुत जल्दी जल्दी जाएगी, वोल्टेज हाई हो गया ना, तो पोटेंशियल डिफरेंस ज़्यादा हो गया ना। टर्मिनल वोल्टेज का मतलब क्या होता है, इसके, इसके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितने का हो गया 11.5 का, और इसके पास कितना है, इसका वोल्टेज कितना है 8 वोल्ट का है। ठीक है, तो करंट बहुत जल्दी जल्दी जाएगी, ज़्यादा करंट जाएगी। ठीक है, जिससे ये बैटरी है वो जो है वो हीट होने की संभावना है। इसके लिए रास्ते में क्या लगा देते हैं हम, एक रजिस्टर। रजिस्टर क्या करेगा, उस करंट के, नहीं देखो करंट तो उतनी ही जानी है, करंट के ड्यूरेशन को कम कर देगी। करंट की ड्यूरेशन जो है ना वो कम कर देखो आप, आप खाते हैं जल्दी जल्दी, मम्मी क्या कहेंगी, धीरे धीरे खाओ, वो भागा थोड़ी जा रही रोटी। तो धीरे धीरे खाओ मतलब क्या होता है, बैटरी चार्ज कर रहे हो ना, और धड़बड़ धड़बड़ अगर चार्ज करते रहोगे तो क्या होगा, जल्दी डिस्चार्ज जाएगी, वो बैटरी दिक्कत करेगी। तो बैटरी अगर फास्ट चार्ज होगी जाएगी, जल्दी जल्दी करंट जाएगी, तो क्या होगी, ये गर्म हो जाएगी। ठीक है, जैसे आजकल जो फास्ट चार्जर आते हैं तो हम भी यूज़ करते हैं, क्योंकि वही चार्जर ही आता है, उसके लिए मजबूरी करें क्या। तो फास्ट चार्जर का मतलब है बैटरी में आप करंट जल्दी जल्दी सप्लाई दे रहे हो, और जल्दी देने का मतलब वो ज-, हीट भी जल्दी होगी, वो हीट तो होनी होनी है, उसको कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, तो वो धीरे धीरे उसका इंटरनल रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा और वो डैमेज भी जल्दी हो जाएगी। ठीक है, पुरानी बैटरी 4-5 साल भी मोबाइल चला करता, लेकिन हाँ वो चार्जो होता रहा है, सुबह लगा दिया ना वे परसेंटेज लिख के आता नहीं था, वो डंडी से पहचान जाते थे इतने हो गया होगा, अभी तो परसेंटेज लिख के आता है। तो ये जो रेजिस्टेंस है वो क्या करता है, ये टाइम डिले कर देता है करंट को, या यूँ कहिए थोड़ी बहुत करंट, करंट तो नहीं एब्जॉर्ब करेगा, थोड़ा बहुत पोटेंशियल ये एब्जॉर्ब कर लेता है, या यूँ कहिए वो बैटरी में जो करंट जाती है उसके टाइम को डिले कर देता है, नहीं करंट धीरे धीरे जाती है और बैटरी स्लो चार्ज होती है। इसके लिए हम इस रेजिस्टेंस का यहाँ यूज़ कर रहे हैं। ठीक है।